हाय एवरीवन, मेरा नाम है निकिता सिंह और स्वागत है आप सभी का आपके इस अपने चैनल पर जिसका नाम है cuet Hindi Medium. आज के सेशन के अंदर एक मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाली हूँ। थंबनेल तो आपने देख ही लिया होगा, और क्योंकि अभी एग्जाम्स का माहौल चल रहा है और Board Exams पास आते जा रहे हैं, तो उसी के साथ बच्चों की जो धड़कनें हैं वो और ज़्यादा तेज़ होती जा रही हैं। तो आप लोगों को लग रहा होगा कि यार कोई एक ऐसी टेक्निक कोई हमें बता दे जिसकी तरफ से ना, जिसके इस्तेमाल से हम लोग एकदम झटके में हमारे ऐसे बढ़िया बढ़िया मार्क्स आ जाएँ। तो उसी टेक्निक को आज मैं लेकर के आई हूँ। अब आपने थंबनेल पर तो देखा होगा कि कोई क्या Cheat Sheet का मतलब क्या है, फर्रे बनाना सिखाने वाली है क्या मैम? तो नहीं, मैं एक टीचर हूँ, कोई ऐसे फर्रे वर्रे बनाना नहीं सिखाने वाले। हम तुम्हारी जो है फुल प्रूफ तैयारी करवाने वाले हैं, तुमको ऐसी चीजें बताने वाले हैं जो तुमको एक्चुअल में मदद करने वाली है। चीटिंग एक सही तरीका नहीं है यार, अपनी तैयारी इतनी मजबूत रखो कि चीट करना ही ना पड़े, ठीक है। और साथ ही साथ आपको पता है ना कि कई बार चीटिंग में निर्भर होकर के जाओगे ना तो वो तैयारी क्या है, वो केवल पास होने की तैयारी है कि जैसे तैसे बस मैं पास हो जाऊं, पर हमें यहाँ पे पास नहीं होना है। हमारा जो एम है वो है हंड्रेड में से हंड्रेड लाने का। तो इसीलिए अब आप सोचोगे कि मैम फिर आपने ये Cheat Sheet है क्या, अगर आप हमें फर्रे बनाना नहीं सिखा रहे हो तो ये क्या होता है Cheat Sheet? चीटिंग करने के लिए जो शीट पे आंसर लिखे जाते हैं वो होता है क्या Cheat Sheet? नहीं, ये Cheat Sheet है एक्चुअल में वो ऐसे नोट्स, वो ऐसे आप कह सकते हो कि ब्रीफ नोट्स है ना, जो एक्चुअल में आपको मदद करेंगे आपके एग्जाम से तुरंत पहले, कि आपने केवल उनसे देख लिया या उनसे रिवाइज कर लिया तो आपके एग्जाम की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। आपको किताब उठा करके पूरा पूरा इतना सारा कंटेंट जो है वो नहीं देखना पड़ेगा, उसको गो थ्रू नहीं करना पड़ेगा, टाइम भी सेव होगा और आपको जो उससे मिलने वाला जो फायदा है वो भी मैक्सिमम होगा। सो ये होती है Cheat Sheet. अब यानी कि Cheat Sheet अगर मैं बोलूँ बहुत ही छोटे टर्म में बताऊं तो ये नोट्स होते हैं एक तरीके से, ठीक है। और ये Cheat Sheet आपको तैयार कैसे करने हैं, ये फर्रे नहीं है, पहली बात तो फर्क है, ठीक है। Cheat Sheet जो है वो बहुत ही क्या होनी चाहिए, वो बहुत ही ज्यादा आप कह सकते हो प्रिसाइज होनी चाहिए। क्या बोलेंगे हम, प्रिसाइज, ठीक है, बहुत ही संक्षिप्त होनी चाहिए। आप जब भी पढ़ रहे हैं, मैं आपके सामने कुछ शेयर करूंगी ना, कुछ तीन चार पॉइंट्स जिसकी मदद से आप ये Cheat Sheet बना सकते हो। और ये Cheat Sheet ऐसी होंगी जो आपके पर्सनल नोट्स होंगे, जिसको आप रोजाना अगर इनसे गो थ्रू करेंगे, इन चीट शीट्स को अगर आप देखते रहोगे और रिवाइज करते रहोगे तो आप जो ये भूलने की बीमारी है कि हम भूल जाते हैं, जो दिक्कत है वो दिक्कत भी चली जाएगी, आपके दिमाग में सारी जो चीज़ें आप पढ़ रहे हो वो भी याद रहेंगी, ताज़ा रहेंगी और बेहतर तरीके से परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। तो इसीलिए हम इस सेशन को लेकर के आए हैं और बात करते हैं कि ये Cheat Sheet है क्या और कैसे हमें बनानी रहेगी। तो सबसे पहले ध्यान रखिए कि जब भी आप Cheat Sheet बनाने बैठो तो बेटा एक चीज क्या है कि जब भी आप रीड कर रहे होते हो, जब भी आप स्टडी कर रहे होते हो, कोई नया टॉपिक उठाते हो, नया टॉपिक कोई स्टडी करने बैठते हो, तो स्टडी करते वक्त हमेशा ना केवल उस किताब को लेकर के मत बैठो। और स्पेशली क्या है, स्पेशली वो बच्चे जो आप कह सकते हो कि आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं या जो केवल English पढ़ने बैठे हैं, होता क्या है, थियोरेटिकल सब्जेक्ट्स होते हैं ना, तो थ्योरी को पढ़ने के चक्कर में हम केवल क्या करते हैं, कोई कॉपी वगैरह पेन वगैरह तो लेते नहीं है, किताब पकड़ के बैठ जाते हैं और उसको रीड करते रहते हैं। ये सबसे गलत तरीका है भाई। आपको सबसे पहले क्या करना है, पढ़ते वक्त आपको एक नोटबुक आपके पास होनी चाहिए, पेन या पेंसिल जो भी है आपके पास होना चाहिए।
आप जो भी पढ़ रहे हो, आपने पैराग्राफ को पढ़ा, उस पैराग्राफ में से जो इंपॉर्टेंट चीजें थी उनके पॉइंट्स बनाते चलो। पैराग्राफ का पैराग्राफ नहीं लिखना है बेटा। आप जब भी कोई एक पैराग्राफ पढ़ रहे हो तो पैराग्राफ पढ़ते वक्त आपको कुछ उस एक पैराग्राफ में से सोच लीजिए छह सात लाइनों का पैराग्राफ था, उस पैराग्राफ में से आपके सामने क्या निकल आएंगे, पॉइंट्स निकल आएंगे, है ना। आपके सामने कुछ ऐसे तीन चार पॉइंट्स निकल आएंगे। तो उस पैराग्राफ में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात की गई होगी, उन पॉइंट्स को आप अपने क्या करें, आप अपनी एक नोटबुक में उतारते चलें, ठीक है। वो पॉइंट्स जो हैं आपकी नोटबुक में उतरते चले जाने चाहिए। तो एक पेज में से अगर तीन या चार पैराग्राफ भी हैं तो एक पेज में से आपके पास सात आठ पॉइंट्स तो निकल ही गए। और ऐसे ही अगर हम देखें एक चैप्टर आपका कितने का, दस पेजेस का है, तो सत्तर अस्सी पॉइंट आपके जो है, है ना, वो निकल जाने चाहिए, ठीक है, वो निकल जाने चाहिए उस चैप्टर में से। अब क्या है, आपका एक चैप्टर के नोट्स तैयार है, इसी को हम बोलेंगे क्या, इसको बोलेंगे हम नोट्स। ये क्या है, ये डिटेल्ड नोट्स हैं आपके पास कि हर पैराग्राफ में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपने वहां पे लिख लिए हैं, और इस चैप्टर के अंदर जितने पैराग्राफ हैं उस सभी के आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख लिए। तो ये आपके प्रॉपर डिटेल्ड नोट्स हैं। अब क्या करना है आपको, आपको इनसे पढ़ते रहना है, जाहिर सी बात है। लेकिन जैसे जैसे एग्जाम नजदीक आएगा आप इन डिटेल नोट्स से स्टडी तो करते रहोगे, रिवाइज तो करते रहोगे, लेकिन आपको ना समझ में आएगा कि यार बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो तो मेरे दिमाग में ऑलरेडी आ चुकी हैं, जो मेरे दिमाग में ऑलरेडी तैयार हैं, तो अब मैं क्या करूं। तो यानी कि अब आप उसको दोबारा से जब पढ़ें तो कुछ ऐसे पॉइंट्स होंगे जो आपको लग रहा होगा पढ़ते पढ़ते और कुछ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हुए कि ये पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है कि नहीं। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको एक छोटा सा वर्जन बनाना है। वो छोटा वर्जन क्या होगा, वो होगा आपका बहुत क्रिस्प वर्जन, यानी कि ये वो वर्जन है जिसमें आपने केवल ये जो सत्तर पॉइंट एक चैप्टर के अंदर जो आपने कम से कम पचास साठ पॉइंट्स लिख दिए थे ना, हर पैराग्राफ से तीन चार तीन चार पॉइंट्स आपने निकाले थे। अब ये छोटे से क्रिस्प नोट्स जो हैं इसके अंदर आप पूरे चैप्टर को कोशिश करिएगा दस पंद्रह पॉइंट्स में खत्म कर दो, कि आप इसमें जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं आप उनको लिखो कि भाई ये जो चैप्टर है, फॉर एग्जांपल अगर मैं English का एग्जांपल लूं और आप बात कर रहे हो इंडिगो चैप्टर के बारे में, तो इंडिगो चैप्टर में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं आप वो लिख सकते हो, वो आपकी होगी Cheat Sheet. आप उसमें पूरा पूरा एक मैप बना सकते हो। मैप कैसे, अब देखो आप उसके अंदर लिख सकते हो कि भाई सबसे पहले जो गांधी जी हैं, गांधी जी से मिलने के लिए हमारे लुई फिशर इस दिन पर इस साल में गए थे गांधी जी। फिर वहां पे आपने सिर्फ इतना लिखा, Louis Fischer went to Gandhi ji, ठीक है, ईयर डाल दिया। फिर उसके आपने बाद लिखा कि गांधी जी से जब पूछा गया कि आपने कैसे निर्णय लिया कि आपको यहाँ पे भारत को आजाद करवाना है, तो उन्होंने कहानी बताई। फिर आप बताओगे कि वहां पे राजकुमार शुक्ला है, किस समय में राजकुमार शुक्ला उनसे मिलने गए, राजकुमार शुक्ला उनके पास कहाँ कहाँ फॉलो किया, ठीक है। फिर गांधी जी ने क्या किया, गांधी जी उनके साथ चंपारण गए, गांधी जी ने क्या स्टेप्स उठाए। तो आपने जो पूरा का पूरा चैप्टर है, इस पूरे चैप्टर का जो सार है वो आपने पंद्रह पॉइंट्स में खत्म कर दिया। ऐसे ही आपको पढ़ते चलना है और आपको सभी चैप्टर्स के लिए ऐसे ही क्रिस्प नोट्स बनाते चलना है। अब आपने क्या है, इस चैप्टर के अंदर जो मेन चीजें हैं, जो सबसे ज्यादा जो होता है ना क्रीम ऊपर की चैप्टर की, वो आपने उतार करके अपने नोट्स में लिख दी है। अब इन्हीं नोट्स को आपको रिवाइज करना है, ठीक है। आप देखेंगे कि आपने ना, अब ये क्या है, ये होती है Cheat Sheet, इसी को कहते हैं हम Cheat Sheet, कि जब आप स्टडी करने बैठो तो बहुत सारी चीजें आप पढ़ोगे जो आपको लगेगा कि ये इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। उसको लिखने के बाद जब उनको रिवाइज करते रहोगे, एक दिन, दो दिन, तीन दिन आपने रिवाइज किया, वो अब आपके दिमाग में बैठ चुकी है। अब आप जब प्रैक्टिस कर रहे हो, ध्यान रखना प्रैक्टिस करने बैठो जब क्वेश्चन, जब अलग अलग क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करके देख चुके हो, उनको प्रैक्टिस करने के बाद आपको खुद समझ में आ जाएगा कि यार ये सवाल बार बार पूछा जा रहा है, चाहे फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैथ्स, या फिर आपका कोई भी सब्जेक्ट हो जैसे कि ज्योग्राफी है ना, पॉलिटी, या फिर आप कह सकते हो कि साइंस, या फिर आपका इकोनॉमिक्स, ठीक है। तो ये सभी सब्जेक्ट्स जो हैं, इन सभी सब्जेक्ट्स में जब आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लोगे तब आपको समझ में आएगा ये सवाल बार बार आ रहा है, ये सवाल शायद इंपॉर्टेंट है इसलिए बार बार पूछा जा रहा है, है ना। तो आप अब क्या करेंगे, तो अब आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा कि इस चैप्टर से क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद जो आप पॉइंट्स बनाओगे ना वो होंगे आपकी Cheat Sheets. ये आपको आपके एग्जाम के आखिरी दिन तक, सुबह तक आपको एग्जाम देने जाओगे ना, तो अगर एग्जाम दस बजे शुरू हो रहा है तो सुबह के नौ बजे तक ये तुम्हारे साथ होनी चाहिए, तुम इन्हीं में से रिवाइज कर लेना कि भाई ये क्या है, इस चैप्टर में ये ये हुआ था, इस चैप्टर में ये ये हुआ था। तो अब यहाँ पे आपका बचता है टाइम, यहाँ पे बचता है आपकी मेहनत पूरा पूरा, कि आपको दोबारा से क्या है, दोबारा से आपको बैठ करके पूरा चैप्टर को नहीं पढ़ना पड़ रहा, आपका रिविजन पंद्रह से बीस मिनट के अंदर हो जा रहा है। आपने केवल नजरें फेरी, आपको समझ में आया इंपॉर्टेंट चीजें क्या हैं, आपने वो ऑलरेडी नोट्स बना रखे थे और वो आपको हेल्प करेंगे आपके रिविजन में, और टाइम भी बचेगा। तो ये होती है Cheat Sheet, और इसी तरीके से आपको Cheat Sheet बनानी है। अब देखो जाहिर सी बात है कि Cheat Sheet बनाने के लिए पहले होनी चाहिए कॉन्सेप्ट क्लैरिटी। अब यहाँ पे आप बोलेंगे कि मैम हमें करनी पड़ती है प्रैक्टिस, तो क्या मैं ये सब कुछ अपने आप करूं? तो यहां पर मैं आपको बताती हूं, देखो कि यहां पर आप अकेले नहीं हो, ये सब आपको अकेले नहीं करना पड़ेगा। क्या है देखो, सबसे पहला स्टेप क्या है कि आपको एक चैप्टर पढ़ना है, यानी कि चैप्टर को स्टडी करना है, उसके कॉन्सेप्ट्स को पढ़ना है, है कि नहीं। तो उसके लिए आप क्लासेस लीजिए डेली, जो आप हमारी क्लासेस हो रही हैं, हमारी रामबाण सीरीज हो रही है जिसमें मैं आपको कंप्लीट मैराथन करवा रही हूँ, है ना। और रामबाण सीरीज जो है हमारी रोजाना सुबह आठ बजे हो रही है, जिसके अंदर ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स, ग्रामर के जो मेन मेन रूल्स हैं वो सभी, ठीक है, और लिटरेचर के कॉन्सेप्ट, जो लिटरेचर के मेन मेन पॉइंट्स हैं, कहाँ से क्वेश्चन आते हैं, वो सारी चीजें मैं इसमें डिस्कस कर देती हूँ। तो आप जब क्लासेस में पढ़ रहे होगे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। उसके बाद दूसरी चीज क्या होगी कि आप ना उन पॉइंट्स को जो मैं क्लास में बता रही हूँ उसको लिखते चलोगे। तो आप जब उन पॉइंट्स को नोट डाउन करते हो, या फिर मैं क्लास में पीडीएफ भी प्रोवाइड करवा देती हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट में, हमारे टेलीग्राम पे मिल जाती है, और ये सीरीज भी फ्री में चल रही है यूट्यूब पर। तो जब आपको वो पीडीएफ मिलती है उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे रहते हैं, उन्हीं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आपको पढ़ना है। आप उनसे कुछ प्रैक्टिस भी कीजिए, क्वेश्चन जो मैंने आज पढ़ाया है उसी के क्वेश्चन आप थोड़े सॉल्व करके देखिए। अब होगा क्या कि आपके सामने आपने जब कॉन्सेप्ट क्लैरिटी क्लास में हो गई है और आपने क्या कर लिया, और आपने उसके बाद उन पीडीएफ से या फिर आपने क्लास के बीच में जो अपने खुद के नोट्स बनाए उनसे आपके पास प्रॉपर एक डिटेल नोट्स तैयार हो गए। अब जब आप उनको तीन चार दिन पढ़ेंगे, रिवाइज करेंगे कि हाँ यार ये चैप्टर में मैंने ये पढ़ा था, नरेशन के अंदर मैम ने ये ये बताया था, तो आपको वो रिवाइज करते करते के साथ आपको कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। या फिर कई बारी क्लास में मैं खुद भी बच्चों को बताते रहती हूँ कि भाई ये वाला सवाल जरूरी है, यहाँ से पक्का पक्का आता है क्वेश्चन हर साल, तो इस वाले कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना, यहाँ पे क्या हुआ था, ये वाले पूरे के पूरे कहानी को, ये वाले पैराग्राफ को ध्यान रखना। तो वो चीजें क्या करनी है, वो चीजें आपको उतारनी है और पूरा का पूरा चैप्टर आपके हाथ में दस पंद्रह पॉइंट्स के अंदर तैयार हो जाएगा, ठीक है। टीचर के नोट्स, टीचर जो है ऑलरेडी आपको गाइड करने के लिए है बेटा, तो टीचर की जो पीडीएफ्स हैं उन पीडीएफ से आप पढ़ सकते हो।
उसके अलावा टीचर आपको ऑलरेडी बता रहा है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, इंपॉर्टेंट चैप्टर क्या है, वो आपको मदद करेंगे आपके Cheat Sheet बनाने में, ठीक है। अब ये Cheat Sheet हर बच्चे की अलग होगी क्योंकि आपको खुद बनानी पड़ेगी। भाई कौन से बच्चे को कौन सी चीज आती है और कौन सी नहीं आती वो तो बच्चा ही जानता है, है कि नहीं। मैं तो आपको केवल ये बता सकती हूँ कि चैप्टर में क्या क्या कॉन्सेप्ट्स हैं, क्या क्या चीजें हैं, मैं वो समझा सकती हूँ, है ना। चैप्टर के अंदर मैं आपको जो मेरे नोट्स हैं वो दे सकती हूँ और मैं आपको इंपॉर्टेंट चीजें बता सकती हूँ। अब कौन से बच्चे को वो ऑलरेडी इंपॉर्टेंट चीज पता है और कौन सी नहीं पता वो आपके ऊपर है, तो आप अपने नोट्स में वो वही चीज ऐड करें जो आपको नहीं आती, ठीक है। सो इस चीज का ध्यान रखें और ये ऐसे ही बनेगी आपकी Cheat Sheets. और हमारी क्लास तो चल ही रही है रोजाना यूट्यूब पर 8 बजे, इसको जरूर अटेंड करें। और साथ ही साथ हम लोगों ने स्टार्ट किया है एक 75 डे हार्ड चैलेंज, जिसके अंदर रोज हम कर रहे हैं एक टॉपिक क्लास में और उस टॉपिक से रिलेटेड 10 सवाल, तो 75 दिन के बाद 750 सवाल आपके तैयार हो चुके होंगे। तो उन क्लासेस को भी जुड़ी, उन क्लासेस में भी जुड़िए, उस चैलेंज को भी आप एक्सेप्ट कीजिए जो कि है 12 बजे हो रहा है। वो क्लासेस भी आपको बहुत मदद आएंगी, बहुत आपको हेल्प करेंगी। तो रोजाना 12 बजे आप यूट्यूब पे जाकर के देखिएगा, आपको दो क्लासेस देखने को मिलेगी, एक English की क्लास सुबह 8 बजे और एक 12 बजे, तो दोनों में मिलेंगे। और यहाँ से जो पीडीएफ्स आपको मिल रही हैं उनको डाउनलोड करके पढ़िए। तो इसी के साथ हमारा आज का सेशन होता है खत्म। I will see you in classes, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much.